प्यारे बच्चों नमस्कार, आ गए हैं हम लेकर के आपका पसंदीदा क्लास एकांकी। एकांकी आपको पढ़नी है और चार एकांकी आपके सिलेबस में है। तो इन एकांकी को मैंने शॉर्ट कर दिया है, एकदम शॉर्टकट तरीके से समझिए। पूरा चैप्टर पढ़ने का अगर आपको समय नहीं है तो, और अगर आपको पूरा चैप्टर पढ़ने का समय है तो मैं ये कहूँगा कि पूरा पढ़िए, ठीक है। तो ये एकांकी जो है नये मेहमान एकांकी है। कौन सी है? नये मेहमान एकांकी है। और इसके लेखक कौन हैं? इसके लेखक हैं उदय शंकर भट्ट जी, ठीक है। कौन हैं? उदय शंकर भट्ट जी हैं। ये महान एकांकीकार उदय शंकर भट्ट जी हैं जो आ, फिल्मों से भी जुड़े रहे हैं, रेडियो से भी जुड़े रहे हैं, फिल्मों से जुड़े रहे हैं उदय शंकर भट्ट जी। तो अब इसको आराम से समझते हैं। नये मेहमान एकांकी उदय शंकर भट्ट जी की समस्या प्रधान एकांकी है। कैसी एकांकी है? समस्या प्रधान एकांकी है, ठीक है। कैसी है? समस्या प्रधान है। और इसमें महानगरों के मध्यवर्गीय जीवन का सजीव और यथार्थ चित्रण हुआ है। सजीव मतलब एकदम जीवंत चित्रण, जीवंत मतलब जैसा जैसा हो रहा है ऐसा लगेगा आपको बिल्कुल वही हो ही रहा है, ठीक है। तो सजीव और जीवंत चित्रण आ हुआ है इसमें। कहाँ का? महानगरों का। महानगर जैसे लखनऊ महानगर है, मुंबई महानगर है, महाराष्ट्र है, सूरत है, ऐसे बड़े-बड़े नगर जो हैं, सिटी है, दिल्ली है, ये सब महानगर हैं, ठीक है। तो महानगरों के जो मिडिल क्लास फैमिली का एक लाइफ होती है उसका चित्रण हुआ है। बड़े-बड़े नगरों में आवास की समस्याएं बहुत होती हैं। क्या होती हैं? आवास की समस्याएं बहुत बढ़ जाती हैं, ठीक है। बड़े-बड़े नगरों में बस आवास मतलब रहने वहने की समस्याएं। मेहमानों के आ जाने पर ये समस्याएं कितनी अधिक बढ़ जाती हैं, किस प्रकार घर के सदस्यों का हृदय संकुचित हो जाता है। हृदय संकुचित हो जाना मतलब क्या होता है? हैं, दिल, दिल में दिक्कत आ जाती है, हृदय संकुचित हो जाता है। तो इस तथ्य का बड़ा रोचक और सजीव चित्रण प्रस्तुत एकांकी में हुआ है। इस एकांकी का सारांश इस प्रकार है, आप देखिए सारांश आपको लिखने का भी आता है और चरिचित्रण वगैरह भी आ जाता है, ठीक है। तो एकांकी का एक मुख्य पात्र जो है वो उसका नाम है विश्वनाथ। क्या नाम है? विश्वनाथ जो है वो एकांकी का मुख्य पात्र है, ठीक है। तो एकांकी का मुख्य पात्र है विश्वनाथ। एक बड़े नगर की घनी बस्ती में रहता है। उसका मकान बहुत छोटा है। उसी में वो पत्नी रेवती और प्रमोद एवं किरण नाम के दो बच्चों के साथ जीवन व्यतीत करता है। अब अगर आपसे पूछे कि उसकी पत्नी का नाम क्या था, पत्नी का नाम रेवती था, प्रमोद उसका लड़का था, किरण उसकी लड़की थी, तो किस प्रकार जीवन व्यतीत कर रहा है, ठीक है।
क्या कर रहा है? जीवन व्यतीत कर रहा है, कैसे ना कैसे गुजारा कर रहा है। अब उसका छोटा बच्चा बीमार है, पत्नी गर्मी के कारण पत्नी का बड़ा बुरा हाल है। रात के आठ बज चुके हैं, मकान की छत बहुत छोटी है, उस पर चारपाई बिछाने तक का स्थान नहीं है। पड़ोसिन बहुत कठोर स्वभाव की है, वो अपने खाली छत का प्रयोग नहीं करने देती। दोनों पति पत्नी एक दूसरे के आराम पहुंचाने के विचार से परस्पर एक दूसरे से छत पर सोने का आग्रह करते हैं। जाओ तुम छत पे सो जाओ, नहीं नहीं तुम ही सो जाओ, नहीं नहीं तुम सो जाओ, जाओ आज तुम सो जाओ, नहीं नहीं तुम, तो इस तरह आग्रह करते हैं दोनों। अंततः क्या होता है, विश्वनाथ छत पर सोने के लिए तैयार हो जाता है। जैसे ही वे दोनों सोने की तैयारी करते हैं, वैसे ही बाहर से कोई दरवाजा खटखटाता है। आ हा हा हा, विश्वनाथ दरवाजा खोलता है तो दो अपरिचित व्यक्ति बिस्तर और संदूक के साथ अंदर आ जाते हैं। उनके नाम बाबूलाल और नन्हेमल हैं। अब अगर आपसे पूछा जाए कि उस एकांकी में जो नए मेहमान में नए मेहमान दो कौन हैं, तो एक बाबूलाल हैं और दूसरे नन्हेमल हैं। विश्वनाथ उन्हें नहीं पहचानता है, फिर भी वे बेशर्मी से घर में रुक जाते हैं और विश्वनाथ से बड़े बर्फ के ठंडे पानी की मांग करते हैं। कहते हैं यार गर्मी बहुत हो रही है, बर्फ का ठंडा पानी हो तो मजा आ जाए। अब विश्वनाथ उनका पता पूछता है तो वे दोनों बहुत दोनों बातों में वक्त उड़ा देते हैं, अब बताते नहीं हैं कि हम कहाँ आए हैं, क्या करेंगे, कैसे रहेंगे, क्या है मसला, ये कुछ बातें ही नहीं करते हैं, पता बताते नहीं हैं। विश्वनाथ संकोच के कारण कुछ कह नहीं पाता। वे दोनों पानी पीते हैं और पड़ोसी की छत पर पानी फैला देते हैं। अब पड़ोसी को गुस्से में देखकर विश्वनाथ क्षमा याचना कर लेता है, है ना। जब विश्वनाथ दबे मन से उनसे भोजन के लिए पूछता है तो वे तुरंत हाँ कर देते हैं, हाँ हाँ खा लेंगे। रेवती खाना बनाने के लिए तैयार नहीं होती है, बाहर से भी भोजन नहीं मंगाने देती है और अपने पति से जिद करती है कि पहले इनका पता ठिकाना पूछो। जब विश्वनाथ साफ साफ पूछता है तो पता चलता है कि वह भूल से उसके घर आ गए हैं। अच्छा, वास्तव में उन्हें पड़ोस के ही कविराज रामलाल के घर जाना था और ये ज्ञात होने पर विश्वनाथ के बच्चे उन्हें सही स्थान पर पहुंचाते हैं। ज्यों ही पति पत्नी इन दोनों से मुक्त होते हैं, सब लोग सोने ही वाले थे कि नीचे फिर दरवाजा खटखटाने की आवाज आती है। रेवती अपने भाई का स्वर पहचानकर प्रसन्न हो जाती है। रेवती को इस बात का दुख है कि उसका भाई भी मकान ढूंढता रहा और इतना परेशान होने के बाद सही स्थान पर पहुंचा है। बच्चे मिठाई और बर्फ लाने के लिए जाते हैं। भाई के बार बार मना करने पर भी वो खाना बनाती है। विश्वनाथ मुस्कराकर व्यंग्य में कहता है, कहो अब। इस पर रेवती रेवती कहती है, अब क्या मैं खाना बनाऊंगी, भैया भूखे नहीं सो सकते। यहीं पर एकांकी समाप्त हो जाती है। अच्छा, इस प्रस्तुत एकांकी में लेखक का उद्देश्य है नगर की आवासीय समस्या का चित्रण करना। आज नगरों में यानी कि सिटीज में आवास की बड़ी समस्या है, इतनी जटिल है कि लोग नए मेहमानों से कतराते हैं कि कोई आ न जाए यार, कोई आ न जाए, वही ससुराल के आ जाएं, मामा मामी आ जाएं, भाई इतना बहुत काफ़ी है। वे सगे संबंधी तो को तो कुछ समय के लिए रख सकते हैं, किंतु एकाएक आए अतिथि से बहुत घबरा जाते हैं। तो इसी का चित्रण इस एकांकी में है, नए मेहमान में। थोड़ा सा इसमें हास्यास्पद चीज़ें भी आई हैं, अगर आप ढंग से पढ़ेंगे तो आपको पूरी एकांकी समझ में आएगी, ठीक है। तो अगर चाहें तो आप विस्तार से इसकी चर्चा कर सकते हैं, विस्तार से इसका अध्ययन कर सकते हैं, आपकी पुस्तक में दी हुई है, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। नए मेहमान के जो अन्य प्रश्न बनने वाले हैं वो हम अवश्य आपसे रूबरू होंगे लेकर के। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और पढ़ते रहिए। फुल प्लेलिस्ट जो है बनी हुई है हमारे चैनल पर, फुल प्लेलिस्ट कक्षा 9 के हिंदी की है, इसलिए आप पूरी की पूरी प्लेलिस्ट जो है आप पढ़िए आराम से, ठीक है। कोई सिलेबस में कुछ भी कम नहीं है, सब कुछ आपके अच्छे खासे अंक आ जाएंगे।